नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman Education hub में। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि सेल इनवॉइस के ऊपर आप कंपनी का लोगो कैसे चेंज कर सकते हैं। सपोज़ कीजिए आपके कंपनी का लोगो पहले कुछ और था एंड अब आप उसको अपडेट करना चाहते हैं, अब आप उसको चेंज करना चाहते हैं, तो आप कैसे कंपनी का लोगो चेंज कर सकते हैं Tally Prime में। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि कंपनी का अगर लोगो आप चेंज करना चाहते हैं तो कैसे आप चेंज कर सकते हैं Tally Prime में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एंड आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं एंड न्यू व्यूअर हैं तो मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी एंड आप मेरी कोई भी वीडियोस मिस नहीं कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि कैसे आपको कंपनी का लोगो चेंज करना है Tally Prime में। Tally Prime को ओपन कर लीजिए। अब यहाँ से मैं आपको एक सेल्स वाउचर ओपन करके शो करूँगी। तो यहीं से देखिए मैंने एक सेल्स वाउचर को ओपन कर लिया है एंड लोगो चेंज करने से पहले मैं आपको इसका प्रिंट प्रीव्यू शो कर देती हूँ कि ये पहले क्या शो हो रहा है। प्रिंट पे जाएंगे एंड उसके बाद करेंट पे आपको जाना है, उसके बाद प्रीव्यू पे हम क्लिक करेंगे, यहीं से एफ फोर प्रेस करेंगे। देखिए ये जो लोगो है चेंज करने से पहले, यानी कि ये ओल्ड लोगो है, लोटस फ्लावर का लोगो आपको यहाँ पे शो हो रहा है। सपोज़ कीजिए आप अपने कंपनी का जो लोगो है वो अपडेट करना चाहते हैं या फिर चेंज करना चाहते हैं, तो कैसे आपको चेंज करना है। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि लोगो चेंज करने के लिए आपको कहाँ जाना होता है। वाउचर में रहते हुए आपको जाना है प्रिंट पे। प्रिंट पे जाने के बाद आपको यहाँ पे जाना है, नीचे एक कॉन्फ़िगरेशन का ऑप्शन शो होगा, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए कंपनी डिटेल के नीचे आपको इंक्लूड कंपनी लोगो, इस ऑप्शन को आपको यस करना होता है। जैसे ही आप यस करेंगे सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ फिल करनी होती है। जैसे कि कंपनी का जो लोगो होता है इस ऑप्शन को यस करना होता है। जो आपका कंपनी का जो इमेज पाथ यानी कि जहाँ पे आप लोगो रखते हैं उसका पाथ क्या है, लोकेशन क्या है, वो आपको देना होता है। कंपनी का लोगो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। Only B M P and J P G file format are supported, यानी कि जो आपका कंपनी का लोगो है वो या तो बी एम पी फॉर्मेट में होना चाहिए या फिर जे पी जी फॉर्मेट, इन दो फॉर्मेट को ही Tally Prime सपोर्ट करता है। नेक्स्ट पॉइंट है recommended file size is 96 pixel in width by 80 pixel in height, यानी कि जो कंपनी का लोगो आपका होगा फाइल साइज उसकी क्या होगी, 96 पिक्सल उसकी विड्थ यानी कि चौड़ाई होगी एंड 80 पिक्सल उसकी हाइट होगी। उसके बाद देखिए जो लास्ट पॉइंट है, company logo can be printed Only on specific reports and vouchers, यानी कि जो कंपनी का लोगो है स्पेसिफिक रिपोर्ट्स पे एंड वाउचर पे ही प्रिंट होगा। तो चलिए अब हम ओपन कर लेते हैं अपने कंपनी का लोगो। यहाँ देखिए जो कंपनी का लोगो है मैंने डेस्कटॉप पे रखा हुआ है। तो सबसे पहले जो कंडीशन है, हमारा जो कंपनी का लोगो है वो या तो बीएमपी फाइल में होना चाहिए या फिर जेपीजी फाइल में होना चाहिए। तो यहीं से राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में हम जाएंगे एंड चेक कर लेते हैं हमारे कंपनी का जो फाइल है वो क्या है। तो आप यहाँ देख सकते हैं टाइप ऑफ फाइल में आपको जेपीजी शो हो रहा है, यानी कि पहली कंडीशन क्लियर हो गई, हमारी जो कंपनी लोगों के लिए फ़ाइल है ये ठीक है, हम इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो सेकेंड पॉइंट है, रिकमेंडेड फाइल साइज 96 पिक्सल विड्थ होनी चाहिए एंड 80 पिक्सल उसकी हाइट होनी चाहिए। तो ये फाइल अभी रेडी नहीं है, इसको हम ओपन कर लेते हैं एंड इसको हमें रीसाइज करना होगा। तो डबल क्लिक करके इस लोगो को ओपन कर लीजिए। कंपनी का लोगो ओपन हो चुका है। यहाँ top of the right corner पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद देखिए ओपन विथ पे आप क्लिक करेंगे एंड उसके बाद इस फाइल को हम ओपन करेंगे पेंट में। तो यहाँ पे पेंट का जो ऑप्शन आएगा आपको उस पर क्लिक करना है एंड then okay पे क्लिक कर लीजिए। जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे आपकी देखिए जो फाइल है पेंट में ओपन हो चुकी है। अब हम इसे रिसाइज करेंगे। रिसाइज करेंगे Tally के अकॉर्डिंग, तो ऊपर आपको रिसाइज का ऑप्शन शो होगा, उस पर क्लिक कीजिए। यहाँ देखिए आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, परसेंटेज एंड पिक्सल। तो Tally Prime में जो सेकंड कंडीशन थी, हमें जो फाइल चाहिए वो पिक्सल में चाहिए। तो अब यहाँ पे हम कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, पिक्सल वाला ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। तो दो ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलते हैं, परसेंटेज का और पिक्सल का। तो पिक्सल पे क्लिक कर लीजिए एंड नीचे एक ऑप्शन शो होगा मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो, तो इसको आपको अनटिक करना है। अनटिक करने के बाद अब यहाँ पे आपको अपनी रिक्वायरमेंट फिल करनी है Tally के अकॉर्डिंग। अब यहाँ देखिए सबसे पहले आपको शो हो रहा है हॉरिजॉन्टल, तो हॉरिजॉन्टल में आपको कौन सी साइज़ फिल करनी है जो Tally Prime में कंपनी लोगों की विड्थ होगी। तो यहाँ पे विड्थ की साइज़ देखिए कितनी है, 96 है और हाइट 80 है। तो यहाँ पे हम फील कर लेते हैं, हॉरिजॉन्टल में हमें फील कर लेना है 96, तो 96 फील कर लेंगे। एंड उसके बाद देखिए नेक्स्ट वर्टिकल, तो वर्टिकल में जो हाइट है 80 हम फील कर लेंगे। उसके बाद हमें ओके पे क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कंपनी का लोगो है वो रिसाइज हो चुका है। अब यहाँ पे फाइल पे क्लिक करना है आपको एंड सेव एज आप कर सकते हैं, जिस भी लोकेशन में आप चाहें वहाँ पे आप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सेव एज करूँगी डेस्कटॉप पे एंड जो फाइल का नेम है मैं रीनेम कर देती हूँ, ओम लोगो करके मैंने सेव कर लिया है। अब मैं आपको शो करती हूँ, इसको हम क्लोज़ कर लेते हैं। मैं आपको मिनिमाइज़ करके शो करती हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमने ओम लोगो नाम से फाइल को सेव किया था वो फाइल यहाँ पे है। इसी फाइल पे आपको राइट क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको प्रॉपर्टी में जाना है। उसके बाद देखिए सिक्योरिटी ऑप्शन है, उस पर क्लिक कीजिए।
ऑब्जेक्ट नेम, ये आपके कंपनी लोगो का पाथ है, तो इसको आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद चलिए अब Tally Prime को ओपन कर लेते हैं। एंड Tally Prime ओपन करने के बाद यहाँ देखिए जो हमने ओपन किया था प्रिंट पे जाके कॉन्फ़िगरेशन में हम जो गए थे, उसके बाद हमें यहाँ पे आना है फाइल नेम पे एंड बैक स्पेस करते हुए आप इरेज कर लीजिए। जो ओल्ड लोगो का पाथ है वो आपको इरेज कर देना है बैक स्पेस करके एंड स्पेसिफाई पाथ पे जाना है। एंड यहाँ पे वो जो हमने कॉपी किया था वो आप यहाँ पेस्ट कर लीजिए। पेस्ट करने के बाद आप उसको सेव कर लीजिए। सेव करने के बाद अब मैं आपको शो करती हूँ कि इसका प्रिंट प्रीव्यू कैसा शो होगा एंड जो हमने कंपनी लोगो चेंज किया है वो कैसे शो होगा। करेंट पे हम जाएंगे, प्रीव्यू पे हम जाएंगे, एफ फोर प्रेस करके आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो कंपनी का लोगो है वो ओल्ड ही शो हो रहा है, बट इसमें कोई वरी होने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पे गेटवे ऑफ Tally पे जाइए, अगेन आप वॉचर में आएंगे एंड उसके बाद आप करेंट पे आइए, उसके बाद आपको प्रीव्यू पे आना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कंपनी का लोगो है वो चेंज हो चुका है। तो जैसे कि हमने अभी जस्ट चेंज किया था एंड Tally Prime में वो रिफ्रेश नहीं हुआ था, इसलिए आपको ओल्ड लोगो शो हो रहा था। जब आप पाथ चेंज कर लेंगे उसके बाद अगेन आप गेटवे ऑफ Tally पे जाइए, उसके बाद अगेन आपको वाउचर ओपन कर लेना है, Tally रिफ्रेश हो जाएगा। उसके बाद जो आपका न्यू लोगो है वो अप्लाई हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैंने आपको शो किया है। तो इस टाइप से आप अपने ओल्ड कंपनी लोगो को चेंज करके न्यू कंपनी का लोगो अप्लाई करना चाहते हैं या फिर अपने कंपनी का लोगो चेंज करना चाहते हैं तो आप इस वे से कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको इस वीडियो में ईजिली कुछ स्टेप को फॉलो करके बताया है।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं Tally एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, आप उन सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub. आपको वहाँ प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट भी वॉच कर सकते हैं। प्लेलिस्ट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो डेफिनेटली प्लेलिस्ट को वॉच कीजिएगा। Tally से रिलेटेड छोटे से छोटे एंड बड़े से बड़े हर टॉपिक को कवर करने की मैंने अपने वीडियोस में कोशिश की है, स्टिल कर रही हूँ एंड इन फ्यूचर में भी मैं करती रहूँगी। बस आप सभी लोग का साथ एंड आप सभी लोग का सपोर्ट मुझे चाहिए। I wish ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
Thank you and keep watching my videos.